हेलो स्टूडेंट, मैं Uttam dwivedi, आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रकाश के अपवर्तन में क्रांतिक कोण तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। देखिए, क्रांतिक कोण क्या होता है और पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, इसको पहले समझने से पहले हम लोगों ने देखो पढ़ा है कि यदि कोई प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर झुकती है या कहें अभिलंब के पास आती है। और यदि कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हटती है। अब बात करते हैं क्रांतिक कोण के बारे में कि क्रांतिक कोण आखिरकार होता क्या है। तो देखिए, यदि हम मान लें कि दो माध्यम हैं, माध्यम नंबर फर्स्ट जिसका अपवर्तनांक एन वन है यह विरल है, और माध्यम नंबर सेकंड जिसका अपवर्तनांक एन टू है और यह कैसा है, सघन है। अब यदि हम कहें कि प्रकाश की किरण क्या कर रही है, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, तो यदि सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो वह अभिलंब से दूर हटेगी, और यदि अभिलंब से दूर हटेगी तो इसका मतलब है यहां पर आई का मान छोटा होगा और आर का मान बड़ा होगा। अब हम कहें इस आई के मान को बढ़ाते जाएं, और यदि आई के मान को बढ़ाते जाएंगे तो यह किरण आर की जो दी गई है वह और दूर जाती जाएगी, जिस कारण से यहां पर आर का मान भी बढ़ता जाएगा। अब आई को बढ़ाते जाएंगे, आर का मान बढ़ता जाएगा, एक ऐसी स्थिति आएगी जब आर का मान कितना हो जाएगा, नब्बे अंश। तब उस स्थिति में जो आपतन कोण होता है उसे हम क्रांतिक कोण कहते हैं। क्या समझा है इसको हम लोग क्या करते हैं, एक प्रैक्टिकली समझते हैं कि मान लेते हैं कि यह कोई क्या है, तार है जो कि प्रकाश की किरण है। अब यदि ये तार प्रकाश की किरण है, हम मान ले रहे हैं कि यह कहां से कहां गई, सघन से विरल में, तो अभिलंब से दूर हट रही है, इस तरीके से अभिलंब से दूर हटी। अब हमने कहा आपतन कोण का मान बढ़ा देते हैं, और आपतन कोण का मान जैसे ही बढ़ाएंगे तो देखो हमने कोण को बढ़ाया तो यहां पर अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ रहा है। अब कोण को और बढ़ाते गए तो अपवर्तन कोण का मान और बढ़ रहा है, कोण और बढ़ाया तो यहां पर देख रहे हैं आर का मान क्या हो गया हमारा, 90 अंश आ गया। इसका मतलब है इस कोण को हम क्या कहेंगे, क्रांतिक कोण कहेंगे। ठीक है, तो आपको बात समझ में आई होगी कि हमने क्या कहा कि यदि कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हटती है, और किसी एक विशेष आपतन कोण के लिए इस अपवर्तन कोण का मान आर का मान 90 अंश हो जाता है, और जिसके लिए यह कोण 90 अंश हो जाएगा इसी आपतन कोण को हम क्या कहते हैं, क्रांतिक कोण कहते हैं।
ठीक है, तो क्या लिख सकते हैं क्रांतिक कोण के बारे में? हम लिख सकते हैं वह विशेष आपतन कोण, वह विशेष आपतन कोण जिसके लिए यहां पर कौन सा कोण है, ये अपवर्तन कोण। तो हम क्या बोलेंगे, वह विशेष आपतन कोण जिसके लिए अपवर्तन कोण आर का मान 90 अंश होता है, क्या कहलाता है, क्रांतिक कोण कहलाता है। जबकि प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो, क्योंकि अगर प्रकाश की किरण विरल से सघन में आई तो वह अभिलंब के पास आएगी और अभिलंब के पास आने के कारण वह कहां नहीं जा सकती है, दूर नहीं जाएगी, इसलिए आर का मान हमको 90 अंश प्राप्त नहीं होगा। अब बात करते हैं इसी क्रांतिक कोण की अवस्था में ही हम स्नेल का नियम लगाना चाहते हैं। तो यदि स्नेल के नियम की बात करें तो स्नेल का नियम क्या होता है, पढ़ाया गया है। स्नेल का जो नियम होता है वह होता है क्या, साइन आई बटे साइन आर बराबर वन एंड टू। लेकिन वन एंड टू कब होता है, जब प्रकाश की किरण पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है। और यहां पर क्या है कि हमारी प्रकाश की किरण जो जा रही है वह कहां से कहां जा रही, दूसरे माध्यम से पहले माध्यम में। तो यहां वन एंड टू ना लिखकर क्या लिखेंगे, टू एन वन। कहां से कहां गई, दूसरे माध्यम से पहले माध्यम में। तो इसे हम क्या बोलेंगे, दूसरे माध्यम के सापेक्ष पहले माध्यम का अपवर्तनांक। क्या बताया कि स्नेल के नियम से साइन आई बटे साइन आर बराबर टू एन वन, क्योंकि यहां पर दूसरे से किसमें गई है किरण, पहले में गई है। अब बात करते हैं यहां पर क्रांतिक कोण की अवस्था यदि हो तो आई की जगह हम आई सी लिख सकते हैं, सी का मतलब critical angle. तो यहां पर क्या लिख सकते हैं, क्रांतिक कोण की अवस्था में, क्रांतिक कोण की अवस्था में। अब यदि क्रांतिक कोण की अवस्था में बात करें तो साइन आई की जगह क्या लिख रहे हैं, साइन आई सी, और आर की जगह क्रांतिक कोण की अवस्था में आर का मान कितना हो जाएगा, 90 अंश हो जाएगा। तब हम आर की जगह कितना लिखेंगे, 90 अंश बराबर टू एन वन। देखिए साइन 90 की बात करें तो साइन 90 का मान होता है एक, तो यहां पर साइन 90 का मान एक रख देते हैं। जब साइन 90 एक रखेंगे तो यहां प्राप्त हो जाएगा साइन आई सी बराबर टू एन वन। अब देखो उत्क्रमणीयता के नियम में आपको पढ़ाया था कि one N two multiply two N one बराबर होता है वन के।
One N two multiply two N one बराबर वन के होता है, और यहाँ टू एन वन लिखा है, हम वन एन टू में बनाना चाहते हैं तो टू एन वन बराबर क्या होगा, वन एन टू नीचे पहुंच जाएगा, और जब नीचे पहुंच जाएगा तो अपॉन में आ जाएगा। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे लिख लेते हैं इस जगह पर, देखो क्या लिख सकते हैं कि साइन आई सी बराबर, साइन आई सी बराबर टू एन वन की जगह पर हम वन एन टू रखना चाहते हैं तो अपॉन में आ जाएगा वन एन टू। अब यदि हम क्या करें कि मान लें कि माना वन एन टू क्या है, एन के बराबर है, या इसी को एन टू अपॉन एन लिख सकते हैं, एन वन लिख सकते हैं। तो यहां पर हम क्या करते हैं, एन को रख देते हैं, तो मान आ जाएगा साइन आई सी बराबर वन अपॉन एन, और यही क्रांतिक कोण के लिए वैल्यू होती है। क्या बताएगा कि यहां पर जो क्रांतिक कोण है वह अपवर्तनांक के व्युत्क्रमानुपाती है। कहने का मतलब यदि कोई माध्यम सघन है तो उसके लिए क्रांतिक कोण का मान उतना ही कम होगा, और यदि कोई माध्यम विरल है तो उसके लिए क्रांतिक कोण का मान क्या होगा, बहुत ही अधिक होगा। तो जितना ज्यादा सघन माध्यम उसके लिए उतना ही कम क्रांतिक कोण होगा। यहाँ पे आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। अब आते हैं आगे अगली हेडिंग पर। अब हम लोग समझते हैं थोड़ा, देखो क्रांतिक कोण हम लोगों ने समझ लिया। अब हम बात करते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन की कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है। देखो क्रांतिक कोण की अवस्था हमने कहा कि कोई जो किरण है वह कहां से कहां जा रही थी, सघन से विरल में। हम अगर पहली स्थिति की बात करें, हमने कहा यह सघन माध्यम था और यह हमारा दिया गया है विरल माध्यम, ठीक है। अब सघन से विरल में गई है तो हमने यदि कह दिया ये कोण कितना है, आईसी है, तो अब इस स्थिति पर यहां पर अपवर्तन कोण आर का मान हमें प्राप्त हुआ था 90 अंश, और 90 अंश प्राप्त होने के कारण यहां प्रकाश की किरण जो अपवर्तित हुई वह कैसी हो गई, अभिलंबवत। अब हम कहें कि इस कोण को और बढ़ा दें, यदि आईसी के मान को जो दिया गया है आपतन कोण, इस मान को थोड़ा और बढ़ा दें, और जैसे ही कोण को और बढ़ाएंगे तो अभी अभिलंब से दूर हट रही है किरण, तो और दूर हटेगी, जिस कारण से प्रकाश की किरण उसी माध्यम में वापस लौट आएगी। और यदि प्रकाश की किरण उसी माध्यम में वापस लौट आई तो आप लोगों ने इसको पढ़ा हुआ है, परावर्तन कहते हैं। परावर्तन क्या होता है कि जब प्रकाश की किरण जाती है और टकराकर उसी माध्यम में लौट आती है, उसे परावर्तन कहते हैं। तो सेम यहां पर भी यही हो रहा है कि यदि हमने कोण को बढ़ा दिया, कोण कितना कर दिया, कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर दिया, तो इस स्थिति पर प्रकाश की किरण वापस उसी माध्यम में लौट आई। इस पर क्या हुआ, यह एक परावर्तन की भांति व्यवहार करने लगा, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। यदि हम लोग इसको इस प्रकार से समझें कि मान रहे हैं यह प्रकाश की किरण है, जो कि क्या हो रही थी, अभिलंब से दूर हट रही थी। हमने कहा पहली स्थिति में क्या हुआ कि यहाँ पर जैसे जैसे कोण बढ़ाया तब एक स्थिति पर यह क्रांतिक कोण की अवस्था में आ गई। अब कोण को और बढ़ाया तो कोण को जैसे ही और बढ़ाएँगे तो क्या हो रहा है, ये प्रकाश की किरण उसी माध्यम पे वापस लौट कर आ रही। अब उसी माध्यम पर वापस लौट कर आ रही है, इसका मतलब क्या है कि यह प्रकाश का क्या होगा, परावर्तन। तो आपको समझ में आई होगी बात कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है कि यदि कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो उसके लिए यदि आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर दें तो प्रकाश की किरण पुनः उसी माध्यम में वापस लौट आती है। इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब आपसे कहे पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब होगा, कब होगा का मतलब यह है कि इसकी शर्तें क्या होती हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब संभव है। तो पहला तो देखो आपको अभी बताया ही कि प्रकाश की किरण कहां से कहां जानी चाहिए, सघन माध्यम से विरल माध्यम में, पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट कि जो आपतन कोण है यदि उसका मान क्रांतिक कोण से कम है तो आर का मान ही नब्बे नहीं होगा, तो वह तो दूसरे माध्यम में ही रहेगा। यदि क्रांतिक कोण है तो आर नाइन्टी रहेगा। इसका मतलब क्या है कि जो आपतन कोण आई है उसका मान क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए। तो दो शर्तें होंगी, कहने का मतलब है पूर्ण आंतरिक परावर्तन कब संभव है, जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रकाश की किरण जाएगी। दूसरा, जब प्रकाश की किरण में आपतन कोण का मान किससे अधिक होगा, क्रांतिक कोण से अधिक होगा। ठीक है। हेलो स्टूडेंट, देखिए आज हम लोग पूर्ण आंतरिक परावर्तन को प्रैक्टिकली समझते हैं। देखिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है कि जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में क्रांतिक कोण से अधिक कोण पर जाती है तो उसका परावर्तन होता है। यदि हम लोग इसमें समझना चाहें तो देखिए हमने प्रकाश की किरण डाली तो अभी इसका क्या हो रहा है, अपवर्तन हो रहा है। जैसे जैसे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर आपतन कोण का मान बढ़ा रहे हैं तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि एक आपतन कोण के लिए इस लेजर से जो प्रकाश की किरण निष्कासित हो रही है उसका क्या हो पा रहा है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि क्या हो रहा है कि ये सघन माध्यम से ही प्रकाश की किरण सघन माध्यम में ही वापस लौट रही है, ये दर्पण की भांति व्यवहार कर रही है। इसी को हम क्या कहते हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अब बात करते हैं, देखो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कुछ उदाहरण होते हैं जो हम लोगों को समझना है कि क्रांतिक कोण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं। तो देखिए एग्जाम्पल में हम सबसे पहले लेते हैं एग्जाम्पल, हम लोगों ने देखा होता है हीरा जो होता है वह क्या होता है कि जैसे ही प्रकाश से अंधेरे पर लाते हैं तो वह चमकता है।
कारण क्या होता है? कारण सिंपल सा है, अभी हमने बोला ही कि साइन आई सी लिखिए या साइन सी लिखिए, वह व्युत्क्रमानुपाती होता है अपवर्तनांक के। और हीरा क्या है? बहुत कठोर धातु है। अब कठोर होने के कारण इसका अपवर्तनांक बहुत अधिक होता है, अपवर्तनांक लगभग 2.4 के लमसम होता है, जिस कारण से इसके लिए क्रांतिक कोण का मान बहुत कम होता है। क्रांतिक कोण लगभग 24 अंश के लमसम होता है। कहने का मतलब है कि जो हीरा है उसके लिए क्रांतिक कोण का मान बहुत कम होता है, जिस कारण से यदि हम हीरा बनाने की कोशिश करें तो मान लेते हैं यह एक हीरा है। अब आपको मानना ही है यहाँ पर, है ना, यहाँ पर मान लेते हैं यह क्या है, हीरे की एक संरचना है। तो अगर यहाँ पर प्रकाश जाएगा तो वह कहाँ से कहाँ जा रहा है, विरल से सघन में। और जब विरल से सघन में जाएगा तो आसानी से प्रवेश कर जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है कि विरल से सघन में अभिलंब के पास आता है। लेकिन जैसे ही प्रकाश की किरण इसके भीतर पहुंची तो क्या होगा, यहां पर जैसे ही अंदर प्रकाश की किरण गई तो वहां पर सघन से अब बाहर निष्कासित होने के लिए सघन से विरल में जाना है, और सघन से विरल में जाते समय हम लोगों का क्या होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन और क्रांतिक कोण। यदि प्रकाश की किरण जो यहां पर आपतित हुई है उसका कोण क्रांतिक कोण से अधिक पर आपतित होगा तो वह वहीं पर रह जाएगी। फिर से अगर अगले पृष्ठ से टकराई तो अगर वह क्रांतिक कोण से अधिक पर टकराई तो फिर वापस वहीं रह जाएगी, जिस कारण से प्रकाश की किरण इसके भीतर ही बनी रहती है। इस कारण हमें हीरा कैसा है, चमकता हुआ नजर आता है। अब हीरे को चमकने का कारण सिंपल सा है, क्योंकि हीरे की जो फलक होते हैं या कहा जाए क्रिस्टली संरचना होती है, वो इस प्रकार से बनाई जाती है कि उस पर जब प्रकाश आपतित हो तो प्रकाश जब आपतित होता है तो वह क्रांतिक कोण से अधिक पर आपतित होता है, जिस कारण से वह प्रकाश जो है बाहर ना निष्कासित होकर उसका अंदर ही क्या हो रहा होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, जिससे प्रकाश की किरण बाहर निष्कासित होती नहीं। इस कारण से वहां पर हीरा चमकता हुआ नजर आता है। अब आते हैं इसी में अगले एग्जाम्पल की बात करते हैं, ये काफी पूछा जाता है, रेगिस्तान की मारीचिका। रेगिस्तान की मारीचिका, देखिए मारीचिका का अर्थ क्या होता है अगर बात करें तो मारीचिका का मतलब होता है धोखा होना।
धोखा होने का मतलब क्या है कि जब हम कभी रेगिस्तान में जाते हैं गर्मियों के मौसम में, तो हमको रेगिस्तान में थोड़ी दूर पर हमें ऐसा महसूस होता है कि वहां पर कहीं पर जल भरा हुआ है या कोई जलाशय है। कहने का मतलब है वहां के जो पेड़ पौधे हैं उनका हमें उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देता है। इस कारण से हमें ऐसा आभास होता है कि हमें थोड़ी दूर पर क्या है, एक जलाशय है और जलाशय पर क्या है, उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। लेकिन वास्तव में जैसे ही हम पास में पहुंचते हैं तो वहां पे हमें रेत ही नजर आती है। फिर हम थोड़ी दूर देख रहे होते हैं तो फिर हमें ऐसा ही आभास हो रहा होता है, और फिर पास जाते हैं तो हमको क्या होता है, वहां पर रेत आभास होती है। कहने का मतलब है वहां कोई जलाशय होता नहीं है, लेकिन हमको आभास हो रहा होता है कि आगे कोई जलाशय है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, रेगिस्तान की मारीचिका। अब इसका कारण क्या है, देखिए इसको हम लोग समझते हैं। तो यदि हम मान लें कि यह कोई क्या है, रेगिस्तान है, और रेगिस्तान पर यहां पर कोई एक पेड़ है, तो यह रेगिस्तान में लगा हुआ पेड़ है मान लेते हैं। ज्यादातर रेगिस्तान में क्या होते हैं, खजूर के पेड़ होते हैं, तो हम लोग खजूर का एक पेड़ बना दे रहे हैं, है ना। तो यहां पर क्या है, ये रेगिस्तान में एक पेड़ बना दिया। ड्राइंग में नहीं जाओगे। अब यहां पर बात करते हैं, अब हमने कहा रेगिस्तान है, गर्मियों की बात हो रही है, तो गर्मियों में क्या होगा, रेत, जो ये रेत है आसपास वह क्या होगी, गर्म हो जाएगी। अब रेत गर्म हो जाएगी, सूर्य का प्रकाश पड़ रहा है, रेत गर्म हो गई, तो उसके आसपास की जो वायु है वो भी गर्म हो जाएगी, और वायु के गर्म होने के कारण वायु गर्म होकर ऊपर उठेगी, जिस कारण से नीचे की सतह पर वायु विरल हो जाएगी, और क्योंकि वायु ऊपर उठ गई है तो ऊपर की जो वायु है वह सघन हो जाएगी। किसकी अपेक्षा, नीचे वाली सतह की अपेक्षा। अगर हम मान लें कि जो वायु के परतें हैं वो बहुत सारी परतों से मिलकर बना है, या कहा जाए वायु बहुत सारी एक से एक मिलाकर बहुत सारी परतों से मिलकर बना हुआ है, और यदि बहुत सारी परतों से मिलकर बना है तो नीचे से वायु ऊपर की ओर क्या होती जाएगी, सघन होती जाएगी, और जब हम ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो सघन से कहां आएंगे, विरल में आएंगे। क्यों ऐसा है? क्योंकि यहां पर जैसे ही प्रकाश पड़ा तो यहां रेत गर्म हुई, तो रेत के आसपास की वायु गर्म हुई और वायु गर्म होकर वह ऊपर पहुंच गई, और ऊपर पहुंचने के कारण यहां ऊपरी सतह पर वायु सघन हो गई और निचली सतह पर वायु विरल हो गई। इस कारण से सघन से कहां आएंगे, नीचे की ओर विरल में, और ऊपर की ओर जाएंगे तो विरल से कहां जाएंगे, सघन में। अब यदि हमें किसी वस्तु को देखना है, देखिए यदि हमें किसी वस्तु को देखना है तो सदैव वस्तु मान लेते हैं यह कोई वस्तु है, ठीक है, इसको यदि हमको देखना है तो हमें ये वस्तु तभी दिखाई देगी जब यहां से प्रकाश की किरणें चलकर हमारे आंख पर आएंगी, तभी वह वस्तु दिखाई देगी। अब जैसे हम लोग बात करें यहां पर कि आपको यह व्हाइट बोर्ड में लिखा हुआ दिख रहा है, यह कब दिखाई देगा? जब यहां से जो प्रकाश की किरणें हैं वो इस कैमरे पर जाकर लिखेंगी, जिससे आपको वहां पर इसका प्रतिबिंब दिखाई देगा। सेम इसी प्रकार से यदि किसी कोई व्यक्ति इस पेड़ को देखना चाहता है तो पेड़ को देखने के लिए पेड़ से प्रकाश की किरणें चलेंगी और वह हमारी जब आंख पर आएंगी तो हमें यह पेड़ दिखाई देगा। अब यदि पेड़ से प्रकाश की किरणें चल रही हैं तो पेड़ से प्रकाश की किरणें ऊपर से नीचे की ओर आएंगी, और जब ऊपर से नीचे की ओर आएंगी तो यह अभी हमने बताया ही कि ऊपर है सघन माध्यम और नीचे है विरल माध्यम, तो सघन से विरल माध्यम की ओर आएंगी। और सघन से विरल माध्यम की ओर आएंगी तो हम लोगों ने पढ़ा है कि प्रकाश की किरणें जब सघन से विरल में आती हैं तो अभिलंब से दूर हटती हैं, तो यह अभिलंब से दूर हट जाएगी। अब ऐसे ही बहुत सारी परतें हमने मानी है तो ये अभिलंब से लगातार दूर हटती चली जाएगी। यहां पर समझते हैं और दूर हटा देते हैं इसमें। अब एक ऐसी स्थिति आएगी जब यहां पर ये जो कोण आपतन कोण है लगातार बढ़ता जा रहा है, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए, तब इस स्थिति पर हम लोग यहां पर देखेंगे जो किरण है उसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाएगा। और यदि किरण का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो गया तब इस स्थिति पर यदि कोई व्यक्ति खड़ा है, मान लेते हैं यहां पर कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है, ये कोई व्यक्ति है और यह इसको क्या कर रहा है, देख रहा है, तो यदि यह इसको देख रहा है तो उसको क्या होगा, प्रकाश की किरण क्योंकि नीचे से आती हुई दिख रही है तो इसलिए उसको प्रतिबिंब यहां नीचे की ओर बनता हुआ नजर आएगा। अब ऐसे ही बहुत सारी प्रकाश की किरणें आएंगी तो ये जो हमारा पेड़ था उसका प्रतिबिंब यहां पर उस व्यक्ति को उल्टा दिखाई देगा। यहां पर खड़े व्यक्ति को क्या होगा, प्रतिबिंब उल्टा दिखाई देगा। और उल्टा क्यों दिखाई देगा, क्योंकि प्रकाश की किरण इसको कहां से नजर आ रही है, नीचे से आती हुई नजर आ रही है। इस कारण इस व्यक्ति को प्रकाश की किरण नीचे से आती हुई नजर आने के कारण इस पेड़ का प्रतिबिंब उल्टा नजर आएगा। अब जैसे ही हम कहें इस व्यक्ति को थोड़ा और आगे बढ़ गया, अब मान लो यहां पर आगे बढ़कर आ गया, जैसे ही यहां पर आया तो इस जगह पर जैसे ही आएगा तो उसको प्रकाश की किरण कहां से आती हुई नजर आएगी, ऊपर से। तो उसको जो पेड़ पहले उल्टा दिख रहा था अब वह कैसा दिखने लगेगा, सीधा प्रतिबिंब दिखने लगेगा। इस कारण से जो आभास हो रहा था यहां पर कि कोई जलाशय है, अब क्या होगा, उसको सामने सीधा पेड़ दिखेगा, इससे वह जलाशय का भ्रम टूट जाएगा। और इसी को हम क्या कहते हैं, रेगिस्तान की मारीचिका कहते हैं।
अब हम लोग आते हैं अगले एग्जाम्पल की बात करते हैं। तो यहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन में ही एक और एग्जाम्पल होता है प्रकाशिक तंतु। प्रकाशिक तंतु, देखिए ये काफी पूछा जाता है कि प्रकाशिक तंतु क्या होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करने वाली युक्ति है। अब ये क्या करता है कि यह प्रकाशिक सिग्नल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बिना ऊर्जा के ह्रास किए हुए पहुंचा देता है और उसी को हम प्रकाशिक तंतु बोलते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं इसकी संरचना कैसी होती है, क्रियाविधि क्या होती है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि एक क्वार्टर्ज का एक बहुत पतला पाइप होता है। अब यह लगभग 10 की घाते माइनस चार मीटर की मोटाई का पाइप होता है, 10 की घाते माइनस चार मीटर की मोटाई। ये क्वार्टर्ज का बना होता है। क्वार्टर्ज क्या है, एक क्रिस्टलीय संरचना होती है या कहा जाए क्रिस्टल होता है। इसके ऊपर एक लेप लगाया जाता है और क्वार्टर्ज का जो अपवर्तनांक है वो लगभग एक दशमलव छह होता है, तो इससे कम अपवर्तनांक वाले पदार्थ का ऊपर लेप लगाया जाता है। हम बोल सकते हैं कांच का लेप लगाया जा सकता है या कोई भी ऐसा पारदर्शी पदार्थ जिसका अपवर्तनांक इसकी अपेक्षा क्या हो, कम हो। तो हम लोग मान लेते हैं कि एक दशमलव पांच अपवर्तनांक का जो कांच है उसको ऊपर से लेपित किया जाता है। अब देखिए यहां पर क्योंकि लेपन किया गया इसलिए इसको हम लोग ऊपर वाली परत को इसे हम बोलते हैं अधिपट्टन, और इस अंदर वाली परत को, क्योंकि लेप तो दोनों तरफ से होगा, इस अंदर वाली परत को हम लोग बोलते हैं क्रोड। अब यहां पर यह कार्य कैसे करता है, देखिए कि जब इस ये क्योंकि बहुत ही पतला है और पतले होने के कारण इस पर जैसे ही मान लेते हैं अगर यह है और इस पर प्रकाश डाले तो प्रकाश क्या होगा, इसके पृष्ठ पर जैसे ही पड़ेगा तो यहां पर यदि हम कहें प्रकाश की किरण हमने इस पर डाली तो वह क्या होगी, वायु से यहां सघन में जा रही, कहने का मतलब विरल से सघन में जा रही, आसानी से प्रवेश कर जाएगी और आसानी से प्रवेश कर जाएगी तो यहां पर हम मान लेते हैं कि यह प्रकाश की किरण प्रवेश कर गई अंदर यहां पर। लेकिन जैसे ही प्रकाश की किरण अंदर जाएगी तो अंदर के पृष्ठ पर टकराएगी और टकराने के बाद बाहर जब निष्कासित हो रही तो देखो यहां अपवर्तनांक है एक दशमलव छह और यहां पर है पांच, तो आधे का अपवर्तनांक से कम अपवर्तनांक में जा रहे, मतलब सघन से विरल में जा रहे। सघन से विरल में जाने के कारण इसमें क्या होगा, यदि कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक है तो यह प्रकाश की किरण पूर्ण आंतरिक परावर्तित हो जाएगी। और क्योंकि इसकी मोटाई बहुत कम है और मोटाई कम होने के कारण जो किरण जाएगी उस पर कोण कैसा होगा, बहुत अधिक होगा।
ये जो मोटाई है वो बहुत कम होने के कारण जैसे ही किरण जाएगी तो पृष्ठ पर जब आपतित होगी तो वहां पर कोण क्रांतिक कोण से सदैव अधिक होगा, इस कारण से इसका हो जाएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऐसे ही यहां पर भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाएगा। सेम यह प्रक्रिया लगातार चलती जाएगी और लास्ट में यह प्रकाश की किरण बाहर निष्कासित हो जाएगी। और क्योंकि पूर्ण आंतरिक परावर्तन हुआ है तो देखिए पूर्ण आंतरिक परावर्तन में प्रकाश की किरण जितनी अंदर प्रवेश की उसका संपूर्ण ऊर्जा क्या होगी, आगे निष्कासित होगी। कहने का मतलब है इसमें ऊर्जा का ह्रास नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर प्रकाश का हो रहा परावर्तन, और परावर्तन में जो प्रकाश की किरण गई वह उतनी ही तीव्रता से वापस आएगी। तो कहने का मतलब है यहां पर जिस ऊर्जा से प्रकाश सिग्नल को भेजा गया उतनी ही ऊर्जा से इस जगह पर हमको प्रकाश सिग्नल प्राप्त हो जाता है। इसे हम बोलते हैं प्रकाशिक तंतु। अब बात करते हैं प्रकाशिक तंतु उपयोग किसमें लाया जाता है। तो देखो प्रकाशिक तंतु का उपयोग करते हैं हम लोग चिकित्सा में। अब चिकित्सा में कहां उपयोग होता है? तो चिकित्सा में ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग किया जाता है किसी भी अंदरूनी भाग की वस्तुओं को देखने के लिए। कहने का मतलब हम क्या करते हैं, एक पतली सी रॉड डालते हैं या कहा जाए पाइप डालते हैं और उसमें कैमरा लगा होता है और कैमरे को लगाकर अंदर डाल दिया जाता है, जिससे क्या होता है, कैमरा जो होता है वह अंदर के प्रकाशिक सिग्नल के द्वारा अंदर की जो भी फोटो होती हैं या जो भी आकृतियां हैं उसको बाहर निष्कासित कर देता है और बाहर हमें चमकदार या कहा जाए पूर्ण ऊर्जा से हमें जो वस्तुएं हैं साफ-साफ दिखाई देती हैं। तो इसका उपयोग, सिंपल सी बात इस बात में है कि इसका उपयोग किया किसमें जाएगा, प्रकाशिक सिग्नलों को प्राप्त करने में। और प्रकाशिक सिग्नल कैसे प्राप्त करने हैं हमें, वहां पर ऊर्जा का ह्रास नहीं। आज की क्लास में बस इतना ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। धन्यवाद।